हेलो दोस्तों, मेरा नाम है अभिषेक और आप सब देख रहे हैं स्टडी विद अभी। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम सीखेंगे कि किस तरीके से दो बिंदुओं से होकर जाने वाली रेखा का समीकरण निकालते हैं। पहले हम उसका फार्मूला जानेंगे, फिर उस पर बेस्ड हम एक प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा और मैथमेटिक्स से रिलेटेड वीडियो को देखने के लिए आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए, पहले सबसे पहले हम इसका सूत्र जानेंगे क्या होता है कि दो बिंदु से जाने वाली रेखा का समीकरण। मान लेते हैं एक बिंदु है A x one comma y one जिसका निर्देशांक है, दूसरा बिंदु है x two y two point B है, ठीक है। तो इसका जो समीकरण होगा वो समीकरण होता है y माइनस वाई वन, ठीक है, is equal to y two minus y one बटा x two minus x one और ब्रैकेट में x minus x one, ठीक है। तो आप हम यहाँ पे एक्स वन वाई वन और एक्स टू वाई टू क्या है, ये दोनों बिंदुओं के निर्देशांक है, ठीक है। तो चलिए अब इस पर ये तो फार्मूला हो गया, इस फार्मूले को हमें याद रखना है, y minus y one is equal to y two minus y one बटा x to minus x one और एक्स माइनस एक्स वन। आइए अब इस पर आधारित हम एक प्रॉब्लम को सॉल्व करते हैं। देखिए क्वेश्चन कह रहा है कि रेखा का समीकरण ज्ञात कीजिए जो कि बिंदुओं ए दिया है, मान लेते हैं ए पॉइंट हमें दिया है दो कामा तीन, ठीक है। दूसरा पॉइंट दिया है हमें बी, क्या दिया है, माइनस तीन कामा एक से जाती है। तो चलिए इसको हम पहले मान लेते हैं, इसको हम मानेंगे क्या, ये एक्स वन और वाई वन है और इसको हम मान लेते हैं एक्स टू वाई टू है, ठीक है। चलिए कैसे लिख लिखते हैं, समीकरण जो होगा हमारा वो बराबर होता है y माइनस वाई वन, पहले हम फार्मूला लिख लेते हैं, y two minus y one बटा x two minus x one और एक्स माइनस एक्स वन। आइए देखते हैं फार्मूले में हम कैसे रखते हैं वैल्यू को। y minus Y one की वैल्यू क्या है, यहाँ से देखेंगे तो वाई वन की वैल्यू कितनी है, थ्री, तो यहाँ पे हम थ्री लिखते हैं, is equal to y two की वैल्यू क्या है, वन, यहाँ पे वन लिखते हैं, minus y one, y one क्या है हमारा थ्री है, तो माइनस पहले लगाएंगे फिर थ्री लिखेंगे। अब हम चलते हैं लिखते हैं x two minus x one, x two क्या है यहाँ से देखें तो माइनस थ्री है, माइनस थ्री हमने लिख दिया, माइनस एक्स वन है तो एक्स वन की वैल्यू दो है, माइनस टू लिखते हैं क्योंकि माइनस बीच में लगा हुआ है, ठीक है, फार्मूले में। उसके बाद ब्रैकेट में चलते हैं एक्स माइनस एक्स वन क्या है हमारा, एक्स वन हमारा टू है, ठीक है। देखिए इस एक्स और इस वाई की वैल्यू नहीं लिखनी है क्योंकि ये चर होते हैं, इन्हीं में हमको समीकरण मिलेगा। तो इसको सॉल्व कर लेते हैं, बहुत ही आसान सा, y minus three is equal to, इसको सॉल्व करेंगे ऊपर माइनस टू आएगा और नीचे माइनस थ्री माइनस टू मिलके माइनस फाइव आएगा, ठीक है, और ये हो जाएगा एक्स माइनस टू। आइए सॉल्व करते हैं, माइनस माइनस कैंसिल हो जाएगा, फाइव से इधर मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा five y minus fifteen is equal to two से अंदर मल्टीप्लाई करेंगे टू एक्स माइनस फोर, ये माइनस माइनस कट चुके थे पहले ही, ठीक है, माइनस फोर हो गया। आइए इसको सॉल्व करते हैं, एक्स और वाई को एक साइड करते हैं तो ये हो जाएगा five y minus two x, और अगर इसको भी इधर लेते आए तो ये हो जाएगा, कितना हो जाएगा, minus eleven is equal to zero, ठीक है। तो ये हमारा अभीष्ट समीकरण होगा। आप चाहे तो इसमें माइनस का गुणा करके इस तरीके से भी आंसर लिख सकते हैं, two x minus five y plus eleven is equal to zero, ये भी हमारा समीकरण होगा। तो दोस्तों हम ये समझ में आया किस तरीके से हमने किया। यहाँ पे सिर्फ फार्मूला मेन चीज़ है, फार्मूला हमें याद होना चाहिए और हमें पता होना चाहिए कि एक्स वन वाई वन और एक्स टू वाई टू किस तरीके से होते हैं। देखिए मानने में ये जैसे हम लिखते हैं x one y one x two y two, ठीक है, इस तरीके से आप मान लीजिए। फार्मूला याद रखिए, y minus y one is equal to y two minus y one बटा x to minus x one और एक्स माइनस एक्स वन, ठीक है। इस फार्मूले में रख करके आप निकाल देंगे तो जो हमारा सॉल्व करने पे आएगा वही हमारा रेखा का समीकरण होगा। दोस्तों वीडियो आपको अच्छी लगी तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। Thanks for watching friends.